हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप लोग। तो आज मैंने किया है शिमरी मतलब कि रेड में eye makeup look क्रिएट। तो कैसा लग रहा है आपको? आप ये किसी भी पार्टी लुक में कर सकते हो, किसी भी ड्रेस के साथ ही आपका लुक जा सकता है, चाहे वाइट, ब्लैक, ब्राउन, रेड, किसी भी ड्रेस के साथ। तो देखते हैं कैसे मैंने लुक ये क्रिएट किया है। तो चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। तो फर्स्ट मैंने यहाँ पर ले लिया है कंसीलर। आप कोई भी कंसीलर ले लीजिए, लिक्विड कंसीलर मुझे ज़्यादा बेस्ट लगता है क्योंकि ईजिली आपकी आइज़ में ब्लेंड हो जाता है इन कंपैरिजन टू क्रीम वाला जो कंसीलर होता है, जो हार्ड होता है। तो यहाँ पर मैं अपनी आईज़ पर और अंडर आईज़ में कंसीलर अप्लाई कर लूँगी और इसे अच्छे से स्पॉन्ज की हेल्प से डैप डैप मतलब कि ब्लेंड कर लूँगी। यहाँ मैं ब्रश की हेल्प से इसलिए नहीं कर रही क्योंकि यार उसमें ना पूरी फिनिशिंग नहीं आती है। तो यहाँ पर मैंने दोनों का यूज़ एक बार करके देखा है, तो मुझे ऐसा लगता है कि स्पॉन्ज से ही अगर हम करें ना तो ज़्यादा फिनिशिंग आती है और ज़्यादा हार्श नहीं लगता हमारा जो कंसीलर है, फाउंडेशन है, जो भी कह लो। तो इसीलिए मैंने यहाँ पर स्पॉन्ज से जितना अच्छे से हो सकता है उतने अच्छे से मैंने ब्लेंड कर लिया। आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छे से स्मूथली मेरे फेस पर हो गया है ब्लेंड। और swiss beauty का कंसीलर है तो ये अफोर्डेबल भी है, वन सेवेंटी, वन टू हंड्रेड की रेंज में आ जाता है। तो यहाँ पर मैंने के वाई टी का, के ब्यूटी का लिया है आई शेडो। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले ले रही हूँ बेस कलर। जो भी आपको बेस कलर लेना है आप ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर अपने फेस के अकॉर्डिंग बेस कलर लिया है, ज़्यादा मतलब कि बेज कलर लिया है। उसे मैंने लगा लिया अपने क्रीज लाइन पर और उसे मैं अच्छे से कर लूँगी ब्लेंड, जितने अच्छे से मैं कर सकती हूँ, अंदर की तरफ ले जाते हुए इनर कॉर्नर्स की तरफ और आउटर कॉर्नर्स की तरफ। जितने अच्छे से आप ब्लेंड करोगे उतना अच्छा लुक आएगा। तो अच्छे से ब्लेंड करते जाइए जितना आपको लगता है, और थोड़ा सा अगर आपको कलर कम लगे आप यूज़ कर सकते हो। और जितने अच्छे से आप ब्लेंड करोगे उतने अच्छे से आपका लुक भी आएगा। तो यहाँ पर जो मैं ब्रश यूज़ कर रही हूँ वो है swiss beauty का ब्रश, और यहाँ पर मैं ब्लेंडिंग ब्रश का यूज़ कर रही हूँ। आप कोई भी ब्रश यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आप एक बार ये ब्रश ले लेंगे तो मेरे ख्याल से ज़्यादा अच्छा रहेगा। आपको बार बार ब्रश चेंज करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, क्योंकि हमारा जो आई शेडो होता है ना वो ब्रश पर भी डिपेंड होता है। देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा, मैंने इतने अच्छे से ब्लेंड किया है कि मेरा अब जो ब्लेंड करने का फाइनली लुक आ रहा था ऐसा ही। अभी मैंने बस बेस कलर यूज़ किया है। यहाँ पर मैं लार्ज ब्लेंडिंग ब्रश यूज़ कर रही हूँ और इसे अच्छे से अपर की तरफ मतलब अपने आईब्रोज़ की तरफ अपलिफ्ट कर लूँगी अपने आई शेडो को। तो इसे मैं भी अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। इसी में swiss beauty का ये पूरा सेट था जिसमें आई ब्रशेज़ आए थे, उसमें लार्ज भी मिल जाएगा आपको, प्रिसाइज भी मिल जाएगा, क्रीज लाइन बनाने के लिए भी मिल जाएगा, आपको एक ही में सारे आई ब्रशेज़ मिल जाएंगे। तो यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ डार्क कलर, मतलब ये थोड़ा ब्राउन और रेड का मिक्सचर था जो कि हम कैरेमल कलर बोल सकते हैं। ना ही ब्राउन था, ना ही रेड था। तो जो होता है ना कि ब्रिक कलर जो होता है, वो था ये कलर। और ये बहुत ज़्यादा इसका प्यारा सा लुक आ रहा था, बहुत ही ज़्यादा ये प्रिटी लग रहा था। तो मैंने ये आउटर कॉर्नर से शुरू किया है और अपने इनर कॉर्नर्स की तरफ ले जा रही हूँ। क्रीज लाइन पर मैंने इसे थोड़ा सा अप्लाई किया है। अपने जो दोनों कलर था, बेस कलर और ये जो मैंने ब्रिक कलर लिया है, उसको मैंने अच्छे से मर्ज करने के लिए अपने ब्लेंडिंग ब्रश का यूज़ कर रही हूँ मैं यहाँ पर। और जितने इसे भी हम अच्छे से ब्लेंड करेंगे कि हमारे जो दोनों कलर हैं वो अच्छे से मर्ज हो जाए और ये एक हार्श लाइन ना बनाए या मतलब कि हार्श लुक ना दे, बहुत ही स्मूथ लुक दे आइज़ का। आइज़ का आपका स्मूथ लुक ही अच्छा लगेगा, वो ज़्यादा पैची पैची हो जाता ना, वो भी नहीं अच्छा लगता। तो ब्लेंड करते जाइए करते जाइए जब तक कि अच्छे से ब्लेंड नहीं हो जाता आपको अलग ही लुक दिखने लगेगा। तो मैंने आपको पहले ही बोला था कुछ ही ब्रश पर भी डिपेंड होता है। अगर हम बेकार ब्रश यूज़ करेंगे तो उतना अच्छा लुक नहीं आता, वो इतने अच्छे से ब्लेंड नहीं करता। तो एक बार में थोड़ा मतलब कि लगा दीजिए थोड़े थोड़े से पैसे और एक बार में अच्छा सामान ले लीजिए। मैंने inner sorry lower lash line में भी same colour brick colour use किया है और थोड़ा थोड़ा सा मैंने इसे ब्लेंड किया है। मैंने ज़्यादा डार्क नहीं किया अपने लोअर लैश लाइन पे। तो मैं यहाँ पर ले रही हूँ शिमर कलर। यहाँ पर आप कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं। ये थोड़ा रेड में था, कैमरे में थोड़ा ये ब्राउन में आ रहा है, गोल्डन में आ रहा है, लेकिन ये रेड में था एक्चुअली में। और इसे लगाने के बाद ना ये बहुत ज़्यादा ही मतलब के ब्यूटी के जो प्रोडक्ट्स हैं ना बहुत ज़्यादा ही अच्छे हैं। मैंने फिंगर की हेल्प से लगाया है शिमर कलर, क्योंकि ब्रश की हेल्प से नहीं आता शिमर कलर। मैंने ये भी देखा है कि किसी भी प्रोडक्ट का शिमर कलर नहीं आता, कोई भी आप ब्रांड ले लीजिए। तो देख सकते हैं आप बहुत ज़्यादा ही प्रिटी लग रहा था। लोअर लैश लाइन में भी थोड़ा थोड़ा यूज़ किया मैंने, उसे ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से थोड़ा सा इसे अपने जो मैंने मैट कलर यूज़ किए थे उसमें मर्ज कर लिया। तो यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा प्यारा लुक आ रहा था मेरे शिमर। मैंने और थोड़ा सा ज़्यादा अप्लाई कर लिया इसे और इसे अच्छे से मैं डिफ़ाइन कर लूँगी। और यहाँ पर मेरा जो कैमरा है थोड़ा इधर उधर हो गया है, तो ये तो बहुत ही बेकार हुआ। खैर, तो आप इसे अच्छे से ब्लेंड कर लीजिए। उसके बाद यूज़ करेंगे हम काजल, जो कि मैं ले रही हूँ मेबलिन का। तो इसे मैं बहुत टाइम से यूज़ करते आ रही हूँ, सही लगता है मुझे, ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग तो नहीं है, स्मच प्रूफ तो नहीं है, बट ठीक है, मतलब ऑल ओवर ठीक है। बस ज़्यादा इसे एक्चुअली में लगाने का तो इरिटेशन नहीं होती है इसमें, बस ये है। और भी काजल यूज़ की है महंगे महंगे, थोड़ी सी इरिटेशन होती है इसे लगाने का, जो आंखें हैं वो फ्री लगती हैं, लाइट लगती हैं। यहाँ पर मैंने आईलाइनर लगा लिया है और मैं मस्कारा यूज़ कर रही हूँ swiss beauty का, और मस्कारा के बाद ही पूरा आपका फाइनल लुक पता चलता है। तो यहाँ पर मेरा eye makeup look होने वाला है कंप्लीट। आप मस्कारा भी अच्छे से अप्लाई कर लोगे, वो अपर लैशेज़ पर भी और लोअर लैशेज़ पर भी। लोअर लैशेज़ पर थोड़ा ध्यान से करिएगा, धीरे धीरे कहीं आपके फाउंडेशन पर ना लग जाए, और लग जाता है तो उसे आप थोड़े से ईयरबड्स की हेल्प से उसी जगह पर आप उसे क्लियर कर लीजिए, वहाँ पर थोड़ा सा फाउंडेशन लगा के उसे साफ़ कर लीजिए तो वो आपका हो जाता है एकदम परफेक्ट। तो गाइज़ यहाँ पर मेरा eye makeup look हो गया है कंप्लीट और कैसा लग रहा है ये बहुत ज़्यादा ही प्रिटी लग रहा था। आप इसे अपने ड्रेस के अकॉर्डिंग कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। और अच्छी लगी वीडियो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। हम ऐसे ही आपके लिए और वीडियोस बनाते रहेंगे और मिलते हैं और नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.